आप देख रहे हैं सिटी टाइम्स सेवन न्यूज़। मैं मोहम्मद इफ्तिखार आलम, जिला अररिया, प्रखंड फारबिसगंज के ढोलबज्जा गांव, किरकिचिया पंचायत मैं आया हुआ हूं। आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये अस्पताल जो नज़र आ रही है, ये आयुष्मान भारत हेल्थ सेंटर है। ये अस्पताल को बनने से दो साल हो गया लगभग। ये अस्पताल अब दो साल पहले बनी और इसको चालू होने से दो तीन महीने करीब पहले चालू हुआ है ये। तो इस अस्पताल का स्थिति आप देख सकते हैं, आगे में पूरा पानी लगा हुआ। इस अस्पताल में आने के लिए किसी तरह का रास्ता नहीं है। और इस अस्पताल में कुछ दिन पहले जो बारिश हुई थी तो यहाँ एक मर्द करीब पानी था, अभी कुछ पानी घटी है तो फिर बारिश का मौसम है तो फिर पानी यहाँ लगेगी। किसी तरह का रास्ता इस अस्पताल में नहीं है और इस अस्पताल का काफ़ी कुछ नुकसान भी हुआ है। तो आइए मैं यहाँ के ग्रामीण से जानना चाहता हूँ कि ये लोग इस अस्पताल आई, किस तरह से आई, कैसे आई। आप लोग अभी कहाँ आए हुए थे?
एलियै इएह ओ हॉस्पिटल।
हॉस्पिटल आए।
हाँ पानि रहै छै चौबीसो घंटा एहिमे लागल तऽ दबाइ कतऽसँ लेतै लोक? हँ पानिएमे दबाइ।
क्या कारण है ये जो पानी लगी रहती है? एक महीना पहले ज़्यादा पानी था तो आप लोग अस्पताल नहीं आ रहे थे, तो अभी के क्या कहना चाह रहे हैं इसके बारे में आप?
हाँ। हाँ। ना। अच्छा कहना चाहते हैं हम लोग को पानी भरा दे अथी माटी भरवा दीजिए हम लोग अच्छा से जाएँगे हॉस्पिटल।
आपका नाम क्या हुआ दीदी?
हीरा देवी।
आप क्या कहना चाहते हैं इस अस्पताल के बारे में? अभी आप पानी में खड़े हैं।
वएह तऽ हँ दवा तवा लए कऽ आबै छै तऽ पानि रहै छै कैसे अयतै जेतै?
हाँ,
माटी भरा देतै तऽ तब ने मजगूत रहतै कारोबार जेतै अयतै।
अभी अभी आप लोग दवाई लेने के लिए आए थे।
हँ हँ नहि छै चलि गेलै छुट्टी भए गेलै।
अस्पताल में डॉक्टर भी हैं? अच्छा, तो आप लोग इस गड्ढा के बारे में कहना चाहते हैं कि रास्ता चाहिए और पानी भराई होनी चाहिए।
हँ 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 सब चीज
ये
पानी
सुविधा
आपका क्या
भर
होना चाहिए।
आपका क्या नाम है दीदी?
इंदु देवी।
हिंदू देवी।
हाँ।
तो आप कहाँ आए थे अभी?
दवाई लेने।
तो इस रास्ता में कैसे आए?
गाड़ी बगल में लागल है रोड पर। मिट्टी भराइएगा तब न जाएँगे अथी में।
काफ़ी कष्ट से आना पड़ता है अस्पताल।
हाँ।
चलिए ठीक है। आपका क्या नाम है दीदी?
सुनीता देवी।
सुनीता देवी। कहाँ आए थे आप अभी?
दवा लेने।
दवाई लेने के लिए।
हाँ।
तो आप क्या कहना चाहते हैं, अभी पानी में खड़े हैं, पूरा कीचड़ है, क्या पेशेंट उसेंट लाने में आपको दिक्कत हो रहा है इस अस्पताल में?
पानी। हाँ दिक्कत हो रहा है आने में।
तो आप क्या कहना चाहते हैं सरकार?
मट्टी भराने इसमें।
रास्ता है आपके अस्पताल में?
नहीं रास्ता नहीं है इसमें माटी भराना चाहिए।
आइए मैं यहाँ के वार्ड नंबर ग्यारह का, जिस वार्ड में ये अस्पताल है उसका मेंबर साहब भी हैं और उस मेंबर साहब से मैं जानना चाहती हूँ, आखिर ये जानना चाहता हूँ ये हॉस्पिटल के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, ये अस्पताल जिस मकसद से बनाया गया था वो मकसद में विफल है। लगभग यहाँ महीनों दिन से पानी बहुत ज़्यादा जमा हो जाता है, जिसमें पब्लिक को आने जाने में सुविधा असुविधा होती है। हम लोग को मार्केट में हॉस्पिटल चार पाँच किलोमीटर दूरी में पड़ता है, ये सोचे कि नज़दीक में यहाँ लोगों को सुविधा मिलेगा, लेकिन इस तरह का कोई सुविधा नहीं है।
ये अस्पताल कितना दिन पहले बना?
जी, ये तो दो साल पहले बना है।
चालू होने से कितना दिन हुआ?
चालू छः महीना से लगभग।
खाली दवाइये तवाइ दै छै और कुछो नहि।
तो यहाँ का पानी का समस्या क्या है? कब कितनी पानी होती
पानी
हल्के फल्के दवाइ दै छै।
है?
बारिश के टाइम में तो सर यहाँ मोटा मोटी चार पाँच फीट पानी लग जाती है, इसमें कि हॉस्पिटल जाने में दिक्कत हो जाएगी, नहीं जा सकेंगे वहाँ पर, बाधित हो जाता है।
हॉस्पिटल आना जाना बाधित हो जाता है, रोड पर से ही दवाई लेना पड़ता तो आप इसके बारे में शासन, प्रशासन, विधायक, सांसद को खबर पहुंचाए हैं, पेपर वगैरह में दिए हैं?
जी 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 जी। जी, मीडिया के द्वारा तो बराबर हम लोग डालते हैं, हर एक न्यूज़ में डालते हैं, जी न्यूज़ और सारा चार पाँच न्यूज़ में डाले हैं, तो उसका असर हुआ कि हॉस्पिटल थोड़ा सुचारू ढंग से थोड़ा बहुत चलने लगा है। और एक असुविधा यही है कि अभी बारिश जो होती है तो पानी लग जाती है यहाँ पे। तो जी जी, तो ये एक बहुत बड़ा समस्या है।
अस्पताल के आगे में गड्ढा है।
इस पर हम चाहते हैं कि आपके चैनल के माध्यम से कुछ असर हो, मिट्टी वर्क किया जाए, बाउंड्री नेशन किया जाए, ताकि यहाँ के लोगों को सुविधा मिले।
आपका नाम क्या है?
जी, मेरा नाम Sanjay Kumar Paswan,
Ward number क्या है आप?
ward number ग्यारह। जी, मैं वार्ड सदस्य हूँ।
वार्ड सदस्य। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम हुआ डॉक्टर गजेंद्र यादव।
और आप क्या कहना चाहते हैं भाईजान इस अस्पताल के बारे में?
हम यही सरकार से आग्रह करते हैं कि इस हॉस्पिटल को सुचारू रूप से चालू करें। यहाँ पे जो मिट्टी वर्क जो इसको पूरा करे, बाउंड्री करे, गार्ड को बहाली करे। एक डॉक्टर ऐसा हो जो चौबीस घंटा यहाँ प्रेजेंट रहे ताकि लोगों को बाहर नहीं जाना पड़े। रात रात में अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम हो तो नज़दीक में आके अपना इलाज कराएँ, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। रात में अगर कोई दिक्कत होती है यहाँ से हमको चार पाँच किलोमीटर दूर जाना पड़ता है।
अभी आप पानी में खड़े हैं और अब बारिश का मौसम है बिहार में, तो जब बारिश होने लगेगी तो यहाँ कितना पानी रहेगा?
जी। जी। यहाँ लगभग चार से पाँच फीट ऊपर रोड के लेवल के बराबर पानी आता है, जो कि पानी हम मेरे अंदाज से हॉस्पिटल में घुस जाता है। क्या कि इसमें आने जाने का बाधित रास्ता नहीं है, आने जाने में बहुत कठिनाई होती है।
किसी तरह का अस्पताल आने का रास्ता ही नहीं है, अस्पताल के आगे पूरा पानी भरा हुआ है।
जी कोई जी बरसात में खास करके बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। जी जी जी।
तो मैंने ये भी जाना कि इस अस्पताल में के गार्ड की नहीं रहने के कारण अस्पताल का कुछ सामान नुकसान क्षति वगैरह क्या?
जी जी चोर जी आज से लगभग चार पाँच महीना पहले अस्पताल में बहुत चोरी हुआ, जो पंखा तंखा जो भी था, कुर्सी उर्सी सब चोरी हो गया था। इतना ही नहीं है, सरकार भवन का वही हाल है। सरकार भवन में भी जो है कि तीन चार महीना पहले चोरी हुआ तो जो हम लोग आवेदन भी दिए थे, सारा इन्फॉर्मेशन भी किए कि नहीं सर एक गार्ड का व्यवस्था किया जाए जो चौबीस घंटा प्रेजेंट रहे।
हम तो देखते हैं कि बिजली की तार लगी हुई लेकिन बिजली नहीं है अस्पताल के अंदर।
अभी तो फ़िलहाल बिजली नहीं, लेकिन बिजली चालू था, मोटर वोटर सारा चीज़ लगा हुआ था, सारा चीज़ सुविधा था, लेकिन एक गार्ड नहीं रहने के कारण जो कि चोरी होता है बार बार यहाँ पे। और ग्रामीण को भी हम यह कहना चाहते हैं कि ये हम लोग के देख रेख में है, जिसको हम लोग देखें अच्छा तरह से, हम समझाए, किसी को नुकसान न करे, ये हमारी प्रॉपर्टी मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोग इसका अथी करें।
आप आप इसके भराई के लिए या रास्ता के लिए या पानी की समस्या दूर हो या घेराबंदी हो, इसके लिए आप विधायक, सांसद वगैरह तक बात पहुंचाएँ?
जी, सारा बात सबको पहुंचाए हैं, बीडीओ साहब को भी बोले थे, एसडीओ साहब को भी बोले हैं, विधायक जी को भी बोले हैं, तो लोग बोले कि इस बरसात के बाद जो हम इस काम को पूरा करेंगे। नापी उपी भी हो गया सारा चीज़, इंजीनियर साहब आए थे, नापी उपी लेके गए हैं।
बरसात के बाद हो जाए, लेकिन बरसात में आप लोगों को समस्या है।
जी जी, थोड़ा समस्या है हम लोगों को बरसात में बहुत ज़्यादा।
आप चलिए, आपका नाम?
मेरा नाम डॉक्टर गजेंद्र कुमार हुआ।
मैं शिमला ठाकुर, जो इस अस्पताल में प्रेजेंट ड्यूटी पे है अभी और ड्यूटी कर भी रही है। मैं इनसे जानना चाहता हूं कि इस अस्पताल का क्या दिक्कत है, क्या समस्या है। मैम इसे
दिक्कत तो है यहाँ पर पानी लग जाने के बाद बहुत दिक्कत होता है। अगस्त से लेकर के करीब करीब अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी तक यहाँ पानी लगा रहता है जिसके कारण हॉस्पिटल में कार्य बाधित रहता है।
काफ़ी पानी रहता है,
काफ़ी पानी रहता है नाव चलने वाला पानी रहता है।
नाव चलने वाला पानी। तो इस अस्पताल में पेशेंट का आना जाना भी बंद हो जाता है।
हाँ। हाँ उस टाइम में बंद रहता है। हम लोग क्या करेंगे रोड पर आ करके खड़ा होते हैं जो दवाई दे सकते हैं देते हैं नहीं तो रोड पर क्या हॉस्पिटल चलेगा।
तो मैम आप इस अस्पताल के बारे में क्या कहना चाहते हैं? आप
हम यही कहना चाहते हैं कि अस्पताल में आने जाने वाले के लिए मट्टी भरा कर कम से कम रास्ता ज़रूर दिया जाए और बाउंड्री भी सब भी करवा दिया जाए पानी का सुविधा नहीं है बिजली का सुविधा नहीं है सब कुछ कराया जाए।
रास्ता ज़रूर। तो इस अस्पताल में बिजली का भी सुविधा नहीं है,
सुविधा नहीं है सारा लाइन जो कैसे चोरी हुआ हम लोग नहीं जानते। हम लोग यहाँ सात दिसंबर को ज्वाइन किए तब से कंटिन्यू अस्पताल चल रहा है।
कंटिन्यू अस्पताल। आपका नेम?
मेरा नाम है Shrimati Shimla Thakur A N M.
आपका कितने बजे से ड्यूटी है मैम यहाँ पे?
मैं यहाँ हम लोग आते हैं नौ बजे से लेकर के दो बजे तक।